दोस्तों, स्वागत है आपका EXAMCLIX के ऑनलाइन पोर्टल में। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है, हम लोग कर रहे हैं टीसीएस के छियालीस सौ क्वेश्चन की जीके की सीरीज, जो उसने जितने भी एग्जाम हुए थे 2020 में एसएससी के, उसमें पूछे थे। तो ये वाला वीडियो उस सीरीज का पार्ट सेवन है। इससे पहले के छः पार्ट्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं उनको। तो आज के इस वीडियो हम लोग करेंगे थर्ड मार्च को फर्स्ट शिफ्ट में जो सीजीएल का पेपर हुआ था उसमें कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, और इसके अलावा आप ये भी जान जाएंगे कि एग्जाम में क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं, करंट किस टाइप का आता है, हिस्ट्री पॉलिटी किस लेवल की आती है। तो अब इस सब में ज़्यादा समय न गवाते हुए हम लोग सीधे चलते हैं क्वेश्चन पर। और आपको अपनी तैयारी में मेरा छोटा सा ये सहयोग पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलते हैं हम लोग सीधे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन पूछा था आपसे, लाल कृमियों में, यहाँ पर फिल इन the blanks बनना था, नामक एक संरचना होती है जो उनका भोजन पीसने में उनकी सहायता करती है। चार ऑप्शन दिए थे आपको, पक्वाशय, आंत्र, आमाशय का अग्रभाग जो क्रॉप कहलाता है, या ग्रास नली इसोफेगस, इनमें से कौन सा अंग है? तो देखिए, जो लाल कृमि होता है उसमें दांत तो होते नहीं हैं कि वो भोजन को चबा सके, तो उनको भोजन को पीसने में जो सहायता करता है वो होता है पक्वाशय। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था ये। यहाँ पर मैंने एक और फिगर में इसके एनाटॉमी दिखाने की कोशिश की है। रेड वॉर्म तो आप समझते ही होंगे, जो अर्थ वॉर्म होता है ना, केचुआ, बस उसी का भाई समझ लीजिए आप। ये मिट्टी के ऊपर जो ह्यूमस होता है ना, सड़े गले पदार्थ, उनको खाता है और मिट्टी को फर्टाइल बनाने में ये भी मदद करता है अर्थवॉर्म की तरह। तो देखिए, इसकी एनाटॉमी में इसका यहाँ पर होता है मुंह, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बनी थी तो उनको मैंने हाइड कर दिया है, वो जान के आप क्या करेंगे। जैसे कि ये इसका ये मुंह होता है, यहाँ पर इसका हार्ट है, ये नर्वस सिस्टम है, ये अग्रभाग है क्रॉप, ये जो हिस्सा है आपका इतना वाला, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये वाला स्ट्रक्चर यहाँ भी बना हुआ है। तो यही वाला जो हिस्सा है इसके आगे वाला, यही है गिजर्ड यानी कि पक्वाशय। इसी में जो इसका भोजन होता है वो छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, बहुसर्जक भारतीय चित्रकार मकबूल फिदा हुसैन ने अपनी चित्रकलाओं में जीवंत और मुक्त आत्मा का चित्रण करने के लिए निम्नलिखित में से किस पशु का मुख्य रूप से प्रयोग किया है? तो इसका राइट आंसर अभी हम देखेंगे थोड़ी देर में। जो मकबूल फिदा हुसैन थे ये बहुत ही फेमस चित्रकार थे इंडिया के, इनकी फ़ोटो है। इन्होंने एक से एक बेहतरीन आर्ट बनाए, एक से एक बेहतरीन पेंटिंग्स बनाई, जिनमें कि महात्मा गांधी की पेंटिंग, मदर टेरेसा की पेंटिंग, महाभारत, ब्रिटिश राज, ब्रिटिश राज की भी इन्होंने पेंटिंग्स बनाई, क्योंकि ऐसे समय में पैदा हुए थे जब भारत गुलाम था। ये जब पैदा हुए थे, मैं आपको हिंट देता हूँ, तब गांधी जी भारत लौट कर आए थे दक्षिण अफ्रीका से, तो आप समझ गए होंगे। ये 1915 में पैदा हुए थे, धीरे धीरे बड़े हुए थे तब देश आज़ाद हो गया होगा, ये काफ़ी बड़े हो गए होंगे। तो इन्होंने आज़ादी को करीब से देखा था, तो इन्होंने एक से एक बेहतरीन पेंटिंग्स बनाई। बाद में इन्होंने अच्छी अच्छी दूसरे भी विषय पे पेंटिंग्स बनाई। इनकी पेंटिंग्स इतनी ज़्यादा फेमस हुई कि इनको पद्म भूषण, पद्म विभूषण भी दिया गया और ये राज्यसभा के मेंबर भी नामित किए गए 1986 के ज़माने में। आपको पता होगा भारत का राष्ट्रपति 12 सदस्यों को कला साहित्य विज्ञान के क्षेत्र से राज्यसभा में नामित कर सकता है।
लेकिन अपनी ज़िंदगी के अंतिम दिनों में इनकी जो पेंटिंग्स होती हैं उन पर कंट्रोवर्सी छिड़ जाती है। कंट्रोवर्सी छिड़ना तो तय था, क्योंकि इन्होंने काम ही कुछ ऐसा किया था। इन्होंने भारत की जो देवियां थी ना, गॉडेस, उनकी न्यूड पेंटिंग्स बना दी थी। और तो और उन्होंने भारत माता को भी नहीं छोड़ा, उनकी भी न्यूड पेंटिंग बना दी थी। तो आप समझ सकते हैं कि ये किस हद तक मतलब मतलब ऐसा क्या हो जाता है पेंटर्स को कि वो इमेजिनेशन के फील्ड में इतनी आगे निकल जाते हैं, किसी को भी नहीं बख्शते, चाहे उसके सामने कोई भी हो, उसकी भी सेंसुअल पिक्चर बना डालते हैं वो। इसलिए अंतिम दिनों में इनको भारत छोड़ना पड़ता है और बाद में ये 2008 के आसपास कतर की सिटीजनशिप ग्रहण कर लेते हैं और 2011 में इनकी डेथ हो जाती है ब्रिटेन में। वैसे इनकी आखिरी दिनों की कुछ पेंटिंग्स को छोड़ दिया जाए तो इनकी बाकी पेंटिंग्स सच में बहुत लाजवाब हैं। जब आप इनकी पेंटिंग्स को गूगल पे सर्च करेंगे तो आप खुद मान जाएंगे कि कितने लाजवाब पेंटर थे ये। तो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, इन्होंने जीवंत और मुक्त आत्मा का चित्रण करने के लिए अपनी अधिकांश चित्रों में किस जानवर का प्रयोग मुख्य रूप से किया है? तो इसका जो आंसर है वो है घोड़ों का प्रयोग किया है। इनकी एक पेंटिंग यहाँ मैं दिखा देता हूँ आपको। तो इन्होंने अपनी मोस्ट ऑफ पेंटिंग्स में घोड़ों के ही चित्र बनाए हैं। नेक्स्ट था, अरब दुनिया के सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले और शांति कूटनीति के ख्याति प्राप्त सुल्तान कबूस बिन सईद का हाल ही में जनवरी 2020 में निधन हो गया है। वो किस देश के सुल्तान थे? किस देश के थे? ओमान के सुल्तान थे। 1970 से लेके 2020 तक लगभग 50 साल तक इन्होंने अरब दुनिया के ओमान पर शासन किया, सबसे लंबा शासन किया मिडिल ईस्ट में। और ये अपनी क्वाइट डिप्लोमेसी के लिए जाने जाते हैं, यानी कि शांति प्रिय राजनीति के लिए। इनकी जो फोटो है आप यहाँ के नोटों पर देख सकते हैं, ये ओमान का ही नोट है एक। अब ये कितने का नोट है ऐसे तो हमें नहीं पता चल रहा है जब तक हम इसकी बैक साइड को नहीं देख लेते। ये नोट है टेन रियाल का, यानी कि दस रियाल का। अगर दस रियाल का ये नोट हमें मिल जाए तो हमारे पास हो जाएंगे 1870 इंडियन रुपीज़। और अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं सबसे ज़्यादा रुपीज़ किस करेंसी में होते हैं, दुनिया की ऐसी कौन सी करेंसी है जो सबसे ज़्यादा रुपए होते हैं जिसमें, तो आपका आंसर होना चाहिए एक कुवैती दीनार में। मतलब जो कुवैत की करेंसी है दीनार, वहाँ में दो सौ उनतालीस इंडियन रुपीज़ होते हैं, जो कि सबसे ज़्यादा हैं। नेक्स्ट पूछा था आपसे, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत में रेपो दर और रिवर्स रेपो दर निर्धारित करती है? तो वो है भारत की भारतीय रिजर्व बैंक। रेपो दर और रिवर्स रेपो दर को थोड़ा सा समझ लेते हैं, बहुत ही सिंपल है, आपको समझ में जल्दी आ जाएगा। ये देखिए, ये है आरबीआई और ये है अन्य कमर्शियल बैंक। ये सरकारी भी हो सकते हैं और प्राइवेट भी हो सकते हैं, जैसे कि Bank of India, Punjab National Bank, State Bank of India, Axis Bank, ICICI. तो ये सारे जो बैंक होते हैं इनको जब पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो आरबीआई इनको पैसा दे देता है। अब कोई भी आपको पैसा ऐसे तो देगा नहीं, जब वो पैसा देगा तो लोन के रूप में देगा ना, तो बदले में कुछ इंटरेस्ट भी लेगा। तो आरबीआई इन बैंकों को जो पैसा देता है उस पैसे पर जो ब्याज लेता है उसे कहते हैं रेपो दर, यानी कि रेपो रेट। और मान लीजिए इन बैंकों के पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पैसा है, कोई इनसे लोन लेने नहीं आ रहा, तो इसी पैसे पर और पैसा कमाने के लिए ये दे देते हैं आरबीआई को उल्टा ऋण और कहते हैं ये पैसा आप रख लो, हमें कुछ पैसा इसके इंटरेस्ट के रूप में देते रहना। तो आरबीआई कहता है ठीक है ले आओ। तो इस पैसे के बदले इन सारे बैंकों को आरबीआई से मिलता है रिवर्स रेपो रेट पे इंटरेस्ट। तो आप समझ गए होंगे, बहुत सिंपल है ये। नेक्स्ट पूछा था आपसे, सर थॉमस रो इंग्लैंड के किंग जेम्स प्रथम के आधिकारिक राजदूत के रूप में किस मुगल सम्राट के दरबार में आए थे? तो थॉमस रो आया था जहांगीर के दरबार में। देख लीजिए, शुरू से देख लेते हैं हम क्या क्या हुआ था। सबसे पहले जॉन मिल्डन हॉल नाम का एक व्यक्ति था, अंग्रेज, वो थल मार्ग से आया था भारत, यानी कि समुद्री मार्ग से जहाज लेकर नहीं आया था। यूरोप की यात्रा करके तुर्की, ईरान, इराक, पाकिस्तान वगैरह होते हुए आया होगा उस समय, क्योंकि उस समय पाकिस्तान तो था नहीं। जैसे भी आया था थल मार्ग से आया था। तो ये है भारत आने वाला पहला अंग्रेज, मतलब व्यापारिक उद्देश्यों से आने वाला। और उसके बाद जो आता है 1608 में, उसका नाम रहता है कैप्टन हॉकिंस। ये जाता है सीधे जहांगीर के दरबार में व्यापार की अनुमति लेने के लिए। अब जहांगीर इसकी बात क्यों सुनते हैं? क्योंकि ये बोलता है फारसी भाषा, तो जहांगीर एकदम खुश हो जाते हैं और इसको खुश होकर इंग्लिश खां की उपाधि देते हैं और साथ साथ 400 का मनसब भी देते हैं। मनसब एक रैंकिंग होती थी मुगल ज़माने में, जैसे आज के ज़माने में आर्मी में रैंकिंग होती है, नायब सूबेदार, कर्नल, मेजर, उसी टाइप की मुगल ज़माने में ये मनसब हुआ करता था। तो कैप्टन हॉकिंस कहता है जहांगीर से, हमने आपकी राजभाषा फारसी में बात की है, आप खुश हो गए हैं, अब हमको व्यापार की अनुमति दे दो ईस्ट इंडिया कंपनी से। तो जहांगीर सोचते हैं व्यापार की अनुमति देने के लिए, लेकिन उस समय पुर्तगाली मना करवा देते हैं जहांगीर से, क्योंकि आपको पता होगा चौदह सौ अंठानवे में ही वास्को दा गामा, जो कि एक पुर्तगाली था, वो भारत आ गया था। तो वो लोग यहाँ पर सौ साल रह चुके थे अंग्रेजों के आने से पहले, तो वो सब मिलकर जहांगीर को परमिशन नहीं देने देते हैं। लेकिन 1613 में क्या होता है कि कैप्टन बेस्ट नाम का एक अंग्रेज रहता है, वो पुर्तगालियों को समुद्र में हरा देता है। तो ये खबर सुन के जहांगीर के भी कान खड़े हो जाते हैं, अरे ऐसा भी कोई है जो पुर्तगालियों को भी हरा सकता है। तो जहांगीर बाद में फिर अंग्रेजों को एक फैक्ट्री बनाने की अनुमति दे देता है। तो अंग्रेज अपनी पहली फैक्ट्री बनाते हैं सूरत में। और फिर कुछ साल बाद, जो कि क्वेश्चन में यहाँ पर बताया गया है, सर थॉमस रो नाम का एक व्यक्ति आता है और वो अपने साथ नूर जहाँ के लिए एक तोहफा लाता है, बहुत ही बेहतरीन। तो नूर जहाँ थी जो, वो जहांगीर की वाइफ थी, जब वो खुश हो जाती हैं तो बादशाह को तो फिर खुश होना ही पड़ेगा मजबूरी में। तो ये थॉमस रो जो जेम्स प्रथम का आधिकारिक राजदूत था, ये जहांगीर से और भी बहुत सारी अनुमति ले लेता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि कैप्टन हॉकिंस ने ही क्यों जहांगीर से अनुमति मांगी थी, जॉन मिल्डेन हॉल ने ही क्यों नहीं मांग ली? इसने इसलिए नहीं मांगी क्योंकि ये किस बेस पे माँगता कि हमें किसके साथ व्यापार करने की अनुमति दी जाए। ईस्ट इंडिया कंपनी तो तब बनी ही नहीं थी।
ईस्ट इंडिया कंपनी बनती है 1600 में और ये आ गया था 1599 में ही। चलिए इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब एक और क्वेश्चन मैं आपको बहुत ही बेहतरीन बताता हूँ कि ये सब तो आए थे व्यापारिक उद्देश्य से, लेकिन क्या आपको पता है इससे पहले भी भारत में एक अंग्रेज आ चुका था, जो कि भारत आने वाला पहला अंग्रेज था। वो आया था अकबर के दरबार में। उस व्यक्ति का नाम था रॉल्फ फिच, जो कि 1585 में आया था। इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। वैसे इन चारों से क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए मैंने आपको चारों बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन था, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का अधिक सामान्य नाम क्या है? कैश क्वेश्चन एकदम, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है? शुष्क बर्फ कहा जाता है, ड्राई आइस। नेक्स्ट पूछा था, जनवरी 2020 तक श्री भूपेश बघेल निम्नलिखित में से किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं? तो भूपेश बघेल हैं छत्तीसगढ़ के, अभी भी हैं ये। ये जो भूपेश बघेल हैं ये कांग्रेस के मिनिस्टर हैं और यहाँ पर जो गवर्नर हैं वो अनुसुईया उइके हैं और छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर है, ये तो आप जानते ही होंगे। नेक्स्ट है, उस मीडिया कंपनी का नाम बताइए जिसने ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी फॉक्स का प्रसिद्ध स्टूडियो खरीदा है। तो आपने हॉलीवुड की बहुत सारी मूवीज़ देखी होंगी कि जब फिल्म शुरू होती है तो शुरुआत में ऐसा एक सीन बन के आता है और इस कंपनी ने एक से एक बेहतरीन मूवी बनाई है। टाइटैनिक भी इसी की बनाई हुई मूवी है। तो ये जो है अभी बिक गया है हाल में। इसको किसने खरीदा है? इसको खरीदा है मिक्की माउस के जो ओनर थे, डिज्नी कंपनी ने खरीदा है इसको। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस अभिनेत्री ने मिशन मंगल फिल्म में प्रमुख महिला की भूमिका निभाई थी, जो मंगल ग्रह पर भारत के पहले मिशन में महिलाओं के योगदान की सच्ची कहानी को नाटकीय रूप से दर्शाती है? आप सबको पता होगा ये जो हीरोइन थी वो थी विद्या बालन। ये मूवी आप सबने देखी भी होगी कि किस तरीके से हम लोग केवल 400 करोड़ की मामूली लागत में, और वो भी P S L V C twenty five से, जो कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, केवल धरती की कक्षा में ही भेज सकते हैं, उसके थ्रू हम लोगों ने मंगलयान भेज दिया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस खेल के लिए द्रोणावल्ली हरिका को प्रतिष्ठित पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ये वाला खेल था शतरंज। ये चेस प्लेयर हैं, ग्रैंड मास्टर रह चुकी हैं 2011 में। द्रोणावल्ली हरिका जो है, इनकी ये फोटो देख लीजिए आप। इनको पद्मश्री पुरस्कार मिला था 2019 में और इनको अर्जुन अवार्ड भी मिल चुका है। इस सब में आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे कि अभी तक हमने जितने भी सेट किए उन सब में ग्रैंड मास्टर के बारे में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कोनेरू हम्पी के बारे में हमने देखा था, जो दुनिया की पहली ऐसी महिला थी भारत से जो सबसे कम उम्र में ग्रैंड मास्टर बनी हो। तो एक एक करके हमारे क्वेश्चन इससे कलेक्ट होते जा रहे हैं जो आने वाले एग्जाम्स में हमें काम में आएंगे। नेक्स्ट है, भारत से किसने करतारपुर गलियारे कॉरिडोर का उद्घाटन किया और सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव के अंतिम विश्राम स्थल के लिए तीर्थयात्रियों के पहले जत्थे को झंडी दिखाकर रवाना किया? तो गुरु नानक देव ने जहां पर अंतिम विश्राम किया था करतारपुर साहिब में, वो है वर्तमान के पाकिस्तान में। तो ये उद्घाटन किया था हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। तो इसका ये फर्स्ट वाला आंसर है। नेक्स्ट है, लगातार चार टेस्ट श्रृंखलाओं में दोहरा शतक बनाने वाले पहले और वर्तमान में एकमात्र बल्लेबाज कौन है? यानी कि ये पहले भी हैं जिन्होंने डबल सेंचुरी लगाई है लगातार चार।
और ये वर्तमान में एकमात्र बल्लेबाज हैं। वैसे इनका रिकॉर्ड अभी भी बना हुआ है। ये हैं अपने ही भारत के कैप्टन विराट कोहली। और ये वाला जो देख रहे हैं आप, ब्रायन लारा, ये वेस्ट इंडीज के ऐसे पहले क्रिकेटर थे जिन्होंने टेस्ट मैच में पहले 400 रन बनाए थे। और रोहित शर्मा के नाम भी एक रिकॉर्ड है। क्या रिकॉर्ड है? कि इन्होंने अब तक क्रिकेट के इतिहास में दो रन नाबाद बनाए हैं। किसमें बनाए हैं? ओडीआई में बनाए हैं, वनडे इनिंग्स में, मतलब एक दिन के खेल में। और ये वाला कारनामा इन्होंने 2014 में श्रीलंका के खिलाफ खेलते हुए किया था ईडन गार्डन कोलकाता में। नेक्स्ट है विजयनगर की राजधानी प्राचीन शहर हम्पी के खंडहर किस वर्तमान भारतीय राज्य में स्थित हैं? तो ये जो हम्पी के खंडहर हैं आपको मिलेंगे कर्नाटक में। विजयनगर जो था, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी 1336 में दो भाइयों ने मिलकर। कौन कौन से? हरिहर व बुक्का ने। और उन्होंने किस वंश की स्थापना की थी? संगम वंश की। बहुत ही वैभवशाली साम्राज्य था इनका। आपने नाम सुना होगा राजा कृष्णदेव राय के बारे में, जिनके दरबार में नौ रत्न रहते थे। जैसे अकबर के दरबार में नौ रत्न रहते थे ना, वैसे ही राजा कृष्णदेव राय के दरबार में भी नौ रत्न रहा करते थे, जिनमें से तेनालीराम का नाम आपने सुना होगा। क्वेश्चन पूछा जाता है इससे, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है कि बताइए विजयनगर साम्राज्य का पतन किस युद्ध के बाद हुआ? तो आपको आंसर देना है जनवरी 1565 में एक युद्ध हुआ था, तालीकोटा का युद्ध। विजयनगर साम्राज्य के बीच और दक्कन के जितने भी राज्य थे सबने मिलकर विजयनगर साम्राज्य को हराया था। और इसी युद्ध को बन्नीहट्टी का युद्ध, राक्षस तंगड़ी के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। विजयनगर साम्राज्य की विरासत आज भी भारत में देखने को मिलती है। इन्होंने एक से एक बेहतरीन मंदिरों का निर्माण कराया। वैसे भी दक्षिण भारत को आप जब भी विजिट करेंगे तो आप पाएंगे वहाँ के मंदिर जो हैं एक से एक बेहतरीन मंदिर हैं कि आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि इन्होंने इन मंदिरों को बनाया कैसे होगा। ये वाला मंदिर देख लीजिए, ये विट्ठलनाथ का मंदिर है विष्णु भगवान का, और यहाँ पर एक रथ बनाया गया है एक पत्थर को काट कर। और आप जब भी पचास रुपए के नोट को पलट के देखेंगे तो आपको यही वाला चित्र देखने को मिलेगा, हम्पी के खंडहर का ये वाला रथ देखने को मिलेगा पचास रुपए के नोट के पीछे। नेक्स्ट पूछा था, लगभग 600 वर्षों तक परित्यक्त रहने के बाद सांची की खोज, यानी कि सांची के स्तूप की खोज किस वर्ष की गई? तो ये की गई थी 1818 में। सांची का जो स्तूप था वो बनवाया था मौर्य वंश के राजा अशोक ने। क्यों बनवाया था? क्योंकि अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। तो स्तूप भी बौद्ध धर्म से संबंधित एक बिल्डिंग होती है। ऐसा माना जाता है कि इसके नीचे बुद्ध के अवशेष गड़े हुए हैं। वैसे स्तूप को खोल के आज तक नहीं देखा गया कि इसके अंदर क्या है, लेकिन ऐसा माना जाता है। और जब आप 200 का नोट पलट कर देखेंगे जो नया वाला आया है, तो उसके पीछे आपको सांची का स्तूप मिलेगा। अच्छा, मैं सब आपको ये क्यों बता रहा हूँ नोट के पीछे? क्योंकि क्वेश्चन इससे आता है कि बताइए 500 के नोट के पीछे क्या है, लाल किला है। 2000 के नोट के पीछे क्या है, तो आप बताएंगे मंगलयान है। तो इन सब चीज़ों को आपको याद रखना पड़ेगा। अब मुझे बताइए कि सौ रुपये के नोट के पीछे जो नया आया है उसके पीछे क्या बना हुआ है, और साथ में ये भी बताइए कि सौ रुपये के नोट का कलर कैसा है कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट है, कोलथुनाडु, बल्लूनाड और थेक्कुमकूर भारत के किस राज्य में प्राचीन काल के अल्पकालिक राज थे, मतलब कम समय के लिए?
तो ये फंसाने वाला और टफ क्वेश्चन है। ये जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा केरल में। ये राज्य उस समय थे जब आपको याद होगा कालीकट के राजा जमोरन ने स्वागत किया था वास्को ड गामा का। तो केरल में उसी समय ये सभी राज्य थे। नेक्स्ट है जीएसटी परिषद द्वारा लॉटरी पुरस्कारों के लिए निर्धारित की गई समान जीएसटी दर क्या है? तो लॉटरी पुरस्कारों के लिए जीएसटी लगती है, वो लगती है 28 परसेंट। अगर आप एक करोड़ की लॉटरी जीते हैं तो आपको 28 लाख रुपए सरकार को देना पड़ेगा। मतलब केबीसी वगैरह आप खेलते हैं या अमेज़न का व्हील ऑफ फॉर्च्यून जो संडे को संडे आता है उसको भी यूज करते हैं, भले ही आप कभी जीते ना, मन बहलाने के लिए उसको स्पिन करते रहते हैं और खुश होते हैं, लेकिन कभी जीतते नहीं। अगर आप गलती से उसको जीत गए तो आपको 28 परसेंट देना होगा सरकार को। वर्तमान में जो जीएसटी में टैक्स स्लैब हैं वो चार हैं केवल। कौन कौन सी? पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट। जितनी भी लग्जरी की चीज़ें रखी गई हैं वो सब इस अट्ठाईस परसेंट वाले स्लैब में रखी गई हैं, मतलब जिनके बिना इंसान जिंदा रह सकता है अगर इनका उपयोग ना भी करे, क्योंकि ये सब लग्जरियस चीज़ें होती हैं। लेकिन पान मसाला जिसका प्रयोग करके हम लोग दीवालों को रंगीन करते हैं वो इसी वाले स्लैब में रखा गया है। इससे पता चल रहा है कि जो लोग पान मसाला खाते हैं वो कितने रईस हैं। और बाकी जो लगभग इक्यासी परसेंट वस्तुएं हैं भारत में बिकने वाली, उनको इस 18 परसेंट टैक्स स्लैब में रखा गया है। जीएसटी का फुल फॉर्म तो जानते ही आप, गुड एंड सर्विसेज टैक्स होता है। ये पूछा जाता है ये लागू कब से हुआ, तो लागू हुआ था एक जुलाई 2017 से। कौन सा संविधान संशोधन करना पड़ा था? क्योंकि हमारे यहाँ टैक्स के नियम पहले से थे तो हमें करना पड़ा था एक सौ एक बार संविधान संशोधन, जो कि 2016 में हुआ था। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आता रहता है। नेक्स्ट है, फरवरी 2020 की स्थिति के अनुसार श्रीलंका के राष्ट्रपति कौन है? तो ये वर्तमान में भी हैं, ये हैं गोतबया राजपक्षे। और श्रीलंका के प्रधानमंत्री कौन है? महिंदा राजपक्षे। कितना बेहतरीन है, दोनों भाई भाई हैं, एक प्रधानमंत्री है और एक राष्ट्रपति है, इससे बेहतर क्या हो सकता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक सलमान रुश्दी द्वारा नहीं लिखी गई है? नहीं शब्द पे हम लोग एग्जाम में ध्यान नहीं देते और एग्जाम में टिक करके बहुत खुश होते हैं। वैसे इनमें से जो पुस्तक नहीं लिखी गई है वो है एन एरिया ऑफ डार्कनेस। इसको आप एन एरा ऑफ डार्कनेस से कंफ्यूज मत करिए। अच्छी बात तो इसमें यह है कि एन एरा ऑफ डार्कनेस वाला क्वेश्चन भी इसी सेट में है। वैसे एन एरिया ऑफ डार्कनेस जो पुस्तक लिखी थी वो लिखी थी बी एस नायपॉल ने। ये नोबेल प्राइज लॉरिएट भी हैं, ये बहुत ही फेमस राइटर थे, अब तो उनकी डेथ हो चुकी है, ब्रिटेन के रहने वाले। तो जब ये भारत आए थे अपनी विजिट पे तो इन्होंने इस बुक को लिखा था। और इस क्वेश्चन में जिसकी बात की जा रही है सलमान रुश्दी द्वारा पुस्तक लिखी नहीं है, तो ये बाकी तो तीन इनकी द्वारा लिखी है ना, जैसे कि सेम है, मिडनाइट चिल्ड्रेन है, द सैनिटिक वर्सेज। इनमें से जो मिडनाइट चिल्ड्रेन है वो सलमान रुश्दी की पुस्तक लगभग हर एग्जाम में पूछी जाती है। बहुत ही फेमस बुक है ये। ये इन्होंने 1980 के आसपास लिखी थी और इस बुक के लिए ना बुकर प्राइज भी मिला था। तो इस पुस्तक को आप विशेष रूप से ध्यान रखिए, सलमान रुश्दी की मिडनाइट चिल्ड्रेन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी हड्डी मानव कान का भाग नहीं है? तो कौन सा नहीं है? रकाब, ककुद, ये सब हिंदी आप पढ़ेंगे तो आप कभी नहीं कर पाएंगे। इसमें देखते हैं हम लोग, मेलस, स्टेपीज, फीमर या इनकस। तो आप समझ गए होंगे कौन सा पार्ट नहीं है। फीमर आपको पता होगा कि फीमर जो है मानव के शरीर की सबसे बड़ी हड्डी है और वो मनुष्य की जांघ में पाई जाती है, जबकि जो स्टेपीज है वो मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी हड्डी है, वो पाई जाती है मध्य कर्ण में। इसकी हम एनाटॉमी देख लेते हैं मानव के कान की। ये देखिए, ये है पूरा मनुष्य का कान, तीन पार्ट्स में बटा होता है। ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं ब्राउन वाला, वो कहलाता है आउटर ईयर, और रेड वाला हिस्सा देख रहे हैं आप इतना वाला, ये ये है आपका मिडिल ईयर, और पर्पल वाला हिस्सा है ये आपका इनर ईयर है। तो यहाँ पर ये देख लीजिए कान का पर्दा है, यहाँ पर लिखा है ये टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, ये झिल्ली होती है, यही कान का पर्दा होता है। अब इस मिड ब्रेन में देखिए रेड वाले पार्ट में तीन हड्डियाँ लगी हुई हैं। ये वाली है मेलस, ये वाली हड्डी है इनकस, और ये है आपकी स्टेपीज। यही मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। इन्हीं तीन हड्डियों के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं, मेलस, इनकस और स्टेपीज। नेक्स्ट पूछा था, पर्यटक स्थल अरकू घाटी दक्षिण भारत के निम्नलिखित में से किस शहर के निकट स्थित है? तो इससे पहले के साइड में हमने क्वेश्चन किया था कि जो ढिमसा नृत्य है वो अरकू घाटी की महिलाएं करती हैं। उसमें हमने देखा था अरकू घाटी कहाँ है, आंध्र प्रदेश में है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, पर्यटन स्थल है अरकू घाटी, वो है विशाखापट्टनम में, आंध्र प्रदेश के। और इससे रिलेटेड एक और बहुत ही फेमस जगह है, कौन सी? बोर्रा केव्स, उसको हम आगे आने वाले साइड में देखेंगे। नेक्स्ट है हमारा वयोवृद्धा स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और नारीवादी सावित्रीबाई फुले भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य से हैं? तो देखिए सावित्रीबाई जो फुले हैं वो थी महाराष्ट्र की। ये मॉडर्न इंडिया में यानी कि अंग्रेज़ों के ज़माने में सोशल रिफॉर्मर की उन्होंने भूमिका निभाई। फेमिनिस्ट थी ये, इनको मदर ऑफ इंडियन फेमिनिस्ट के नाम से भी जाना जाता है। और एक बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति का नाम आपने सुना होगा, ज्योतिबा राव फुले, उन्हीं की वाइफ थी ये। नेक्स्ट है, उस लेखक का नाम बताइए जिसने अपनी पुस्तक an era of darkness the British empire in India के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 जीता। तो अभी तक हमने जितने भी सेट किए लगभग तीन चार बार तो हम इस पुस्तक के बारे में देख ही चुके हैं और ये पुस्तक फिर से रिपीट हो गई। तो आप समझ रहे हैं ये वाली पुस्तक और मोदी जी की पुस्तक कर्मयोद्धा बहुत रिपीट हुई है। तो इस पुस्तक के लेखक आप समझ गए होंगे, ये हैं शशि थरूर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस शब्द का अर्थ पालतू कुत्तों का वैज्ञानिक अध्ययन होता है? तो यहाँ पर देवनागरी में लिखा हुआ है, यहाँ देखते हैं कौन सा शब्द है वो। तो साइनोलॉजी को कहते हैं पालतू कुत्तों का वैज्ञानिक अध्ययन। और भी देखते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है क्रेनियोलॉजी, इसका क्या हो सकता है? तो आपको पता होगा मनुष्य का जो मस्तिष्क होता है वो होता है क्रेनियम खोल में बंद, तो उसी से बना हुआ है। तो क्रेनियोलॉजी जो होगी उसका होगा the scientific study of shape and size of skull of different human race. मतलब मनुष्य की जो अलग अलग जातियां हैं, जैसे कि निग्रोइड है, कोई अफ्रीकन है, कोई मंगोल है, उन सब की खोपड़ियों का डिफरेंट डिफरेंट अध्ययन करना वो कहलाता है क्रेनियोलॉजी। और क्रेमेस्टिस्टिक्स क्या कहलाता है? स्टडी ऑफ वेल्थ, कौन कितना अमीर है इसका अध्ययन कहलाता है क्रेमेस्टिस्टिक्स। और कार्पोलॉजी क्या कहलाता है? कार्पोलॉजी बायोलॉजी की एक ब्रांच है, इसमें किया जाता है सीड्स एंड फ्रूट्स का अध्ययन। और साइनोलॉजी तो आप जान ही चुके हैं, study of domestic dogs. Next है, उस भौतिक विज्ञानी का नाम बताएं जिन्हें न्यूट्रॉन की खोज के लिए श्रेय दिया जाता है। 1932 की इस खोज के कारण उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? आप आसानी से कर लेंगे, जेम्स चैडविक ने की थी। इसलिए एक बहुत ही फेमस ट्रिक भी चलती होगी, मुझे पूरा विश्वास है आप सबको ये ट्रिक जरूर पता होगी। क्या ट्रिक है ये? ये ट्रिक है ईंट पर नाच। इसको डिकोड करते हैं। ई का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन, टी का मतलब टॉमसन, मतलब इलेक्ट्रॉन की खोज की टॉमसन ने। और ऐसे ही दोनों को डिकोड कर लेते हैं। प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने की और नाच का मतलब है न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने की थी। नेक्स्ट है, विश्व खाद्य कार्यक्रम डब्ल्यू एफ पी संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय रोम में है। हम देख चुके हैं इसको कि इसको 2020 का नोबेल प्राइज भी मिला है। तो फ्रेंड, इस तरीके देखें हमने इस सेट के 25 क्वेश्चंस को। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।